आज है संडे और संडे कमेंट बॉक्स में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह इस वीडियो में भी वही टॉपिक होगा delivery room का, क्योंकि delivery room के अंदर क्या-क्या होती है उन सारी सीक्रेट बातों को मैं यहाँ इस वीडियो में शेयर करूँगी। पिछले वीक मैंने एक वीडियो शेयर किया था जिसमें मैंने अपनी सब्सक्राइबर की स्टोरी को बताई थी, जिसे आप सबने बहुत ज़्यादा पसंद किया था। इस वीडियो में भी मैं अपनी सब्सक्राइबर की स्टोरी को बताऊंगी, सक्सेस स्टोरी को बताऊंगी, नॉर्मल डिलीवरी के स्टोरी को बताऊंगी जो आप तक जाएगी, जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा नॉलेज होगा कि मेरी सब्सक्राइबर ने ड्यूरिंग प्रेगनेंसी क्या-क्या किया, जब वो delivery room में गई तब उन्होंने क्या किया और कैसे बहुत आसानी से उनकी डिलीवरी कराई गई बहुत ही कम दर्द के अंदर। और उनकी डिलीवरी में जब डिलीवरी कराई जा रही थी उस समय भी चीरा लगाया गया, तो चीरा लगाते टाइम कितना दर्द हुआ, उनको डिलीवरी में कितना समय लगा, इन सारी चीज़ों के ऊपर ओवरऑल इस वीडियो में मैं चर्चा करने वाली हूँ। तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और आपका संडे कमेंट बॉक्स में बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ हम सबसे पहले बात करते हैं, अ, मेरी सब्सक्राइबर है जिनका नाम सबिता है, तो उनका जो स्टोरी रहा प्रेगनेंसी के दौरान, वो एक गांव से बिलोंग करती हैं। उन्होंने बहुत ज़्यादा, अ, अच्छी डाइट ली थी प्रेगनेंसी में और सुबह शाम टहलती थी, 30 से 40 मिनट डेली टहलती थी, सुबह में भी और शाम में भी। देन उनका जो लेबर पेन है वो 36 वीक के बाद आया। लेबर पेन आने के बाद वो जब भी, अ, हॉस्पिटल गई, अपने हॉस्पिटल बैग को ऑलरेडी उन्होंने 8वें महीने में ही पैक कर लिया था। हॉस्पिटल जाते के साथ उनको सबसे ज़्यादा इस चीज़ का सामना करना पड़ा कि जाते के साथ बार-बार जो डॉक्टर है निचले हिस्से में अपने फिंगर को लगा रही थी। तो जिस महिला के भी पहली प्रेगनेंसी होती है वो फर्स्ट टाइम मॉम बनती है, उनको बहुत ज़्यादा थोड़ा अजीब सा लगता है। कब अजीब सा लगता है? जब उनको पता नहीं होता है कि delivery room में जाते के साथ ये सब भी किया जाएगा। इस केस में क्या हुआ कि बार-बार फिंगर लगा के चेक किया जा रहा था सर्विक्स कितना ओपन हुआ है। अगर आपका सर्विक्स 3 से 4 सेंटीमीटर ओपन हो जाता है, इस केस में आपको डिलीवरी टेबल पे लेटाकर और कुछ इंजेक्शन, कुछ दवाइयाँ देकर जो कि डॉक्टर्स देती हैं, उसे देकर आपके लेबर पेन को और इंड्यूस किया जाता है, मतलब बढ़ाया जाता है। और जब भी लेबर पेन ज़्यादा बढ़ जाता है, सर्विक्स ज़्यादा खुलता है और उसी सर्विक्स खुलते समय में ही आपको क्या करना है, पुश करना है, आपको जोर लगाना है। पुश कैसे करना होता है मैं ऑलरेडी वीडियोस में बता चुकी हूँ, फिर भी यहाँ संडे कमेंट बॉक्स में भी मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी कि पुश करने का सिर्फ एक तरीका होता है, जो कि नाकों, नाक से आपको सांस लेना है। अभी तो मुझे जुकाम हुआ है, <laughs> फिर भी नाक से सांस लीजिए, मुंह से बाहर निकालिए, फिर नाक से सांस लीजिए, मुंह से बाहर निकालिए। इस तरीके से आपको करना होता है। ये गांव की महिलाएं जो होती हैं इस तरीके को अपनाती हैं, जिससे बहुत जल्द जो होता है डिलीवरी आपकी हो जाती है, बच्चा बाहर आ जाता है। साथ ही साथ ये तरीका बहुत कारगर है। तो ये मेरी सब्सक्राइबर ने भी ये चीज़ें बताई। और साथ ही साथ एक बार जब आपका बच्चा होने को रहता है, उस रास्ते में सर जो होता है बच्चे का वो अटक सा जाता है। अगर सर डायरेक्टली बाहर आ जाता है उनको चीरा नहीं लगाया जाता है, ना ही टाके लगते हैं। तो घबराने की बात नहीं है। अगर आपके बच्चे का सर बाहर नहीं आ रहा है, जैसे मेरे केस में हुआ था, मेरे बच्चे का भी सर बाहर नहीं आ रहा था लेकिन वो दिख रहा था, जैसा कि डॉक्टर बताती है, जैसा कि मेरी मॉम बताती है। मेरी delivery room में मेरी मॉम मेरे साथ में थी, मुझे तो कुछ नहीं पता चल रहा था, मेरी डिलीवरी हो रही थी तो मैं पूछ रही थी कि सर बाहर दिख रहा है क्या, तो हाँ दिख रहा है। तो इस केस में डॉक्टर ने चीरा लगाया था, मुझसे नहीं पूछा था, सुन नहीं किया गया था उस हिस्से को। आ, ये किसी किसी के साथ होता है, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको सुन करवाना है तो पहले ही डॉक्टर से बात कर लीजिएगा कि जब भी वो चीरा लगाए तो सुन कर दे, क्योंकि जब एक बार आप डिलीवरी टेबल पे लेट जाएंगे, लगातार लेबर पेन आएगा तो आप कुछ भी नहीं बता सकती हैं। तो उस समय में क्या होता है कि चीरा लगाया जाता है, आपके बच्चे को बाहर निकाला जाता है। तो ये सारी सिचुएशन मेरी सब्सक्राइबर सबिता के साथ ये सारी चीज़ें हुई। लास्ट में उन टाकों की सिलाई हो गई और यहाँ जो डिलीवरी का प्रोसेस होता है वो ख़त्म हो जाता है। अब हम टाइमिंग की बात करें, पूरी टाइमिंग उनको छः घंटे की लगी थी और छः घंटे के अंदर में ढेर सारे दर्द हुए थे। और साथ ही साथ बताया किसी किसी वो पूरी जैसे लेबर पेन आया वो पूरे समय में खड़ी थी, टहल रही थी, इस तरह की मूवमेंट को दिखा रही थी। एक चीज़ का मेरे पास कमेंट आता है कि क्या जब डिलीवरी टेबल पे महिलाएं लेटी रहती हैं, जब वो पुश करती हैं बच्चे को बाहर निकालने के लिए, उस केस में क्या सुसु और पॉटी हो सकता है एक महिला को? हाँ हो सकता है। इसका आंसर यही है, किसी किसी को होता है, किसी किसी को नहीं होता है। तो अगर ये आपके साथ हो रहा है तो आप घबराइए नहीं, ये बहुत नॉर्मल सी बातें होती है डिलीवरी के समय के लिए। I think आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर कर दिया, सारी सीक्रेट बातें आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। और मैं यहाँ इस वीडियो में मैं मेरी सब्सक्राइबर सबिता को एक चीज़ कहना चाहूँगी कि ये जो आपकी स्टोरी है मैंने सभी को, सभी सब्सक्राइबर को बता दी। अगर आप भी इस वीडियो को देख रही हैं, आपकी जब डिलीवरी हो जाए तो आप भी अपनी स्टोरी मेरे पास भेजिए, मैं उस टॉपिक पे ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। Thanks for watching, मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट sundaycommentbox में। तब तक के लिए bye bye and take care.